समस्कार दोस्तों, आउसी के चैनल में आपका स्वागत है आज मैं सिंगल कलर का ये खुबसूरत सा डिजाइन लाए हूँ छोटी छोटी बूटी का बेहत खुबसूरत डिजाइन बनाना बहुत ही आसान और देखे कितना खुबसूरत है आप इसे जन स्वाटर में, डेडिस कारडिगन में, बच्चों के स्वाटर में, गल्स टॉप में, फ्रॉक में चाहे किसे भी मंचा है प्रोजेक्ट में बनाएंगे ये बहुत ही अच्छा लएगा और इसे बनाना बहुत ही आसान है इसे बनाने के लिए हमें 6 के मल्टिपल फंदे चाहिए और 5 फंदा एक्स्ट्रा या 6 के मल्टिपल फंदे और 1 फंदा कम डिजाइन बताने से पहले आप से अनुरूद है कि यदि आप मेरे चैनल पे पहली बार आया है तो कृपिया चैनल को सबस्काइब करके बैल आइकन प्रस कर लें वीडियो और डिजाइन अच्छी लगे तो कृपिया इसे लाइक करें अपने फ्रेंडस और फैमली में शेल करें तो चलिए फ्रेंडस हम डिजाइन बनाते हैं बॉर्डर बनाने के बाद पहली लाइन में हम सभी फंदे सीधे बुलेंगे अब यदि हमें अपने प्रोजेक्ट में फंदे बढ़ाने हो तो हम इस लाइन में फंदे बढ़ा सकते हैं तो मैंने सबी फंदो को सीधा बुन लिया है, जैसे मैंने यहां से स्टार्ट किया था, वैसे ही मैं यहां से आपको बता रहे हूं, तो हम सबी फंदो को सीधा बुन लेंगे, हमारा डिजाइन रॉंग साइड से स्टार्ट होगा, तो यह डिजाइन का पहला लाइन है और दो बार उन लपेटते हुए उल्टा बुनेंगे, एक वा, दो, तीन, तो तीन फंदों को हमने स्लाए में दो बार उन लपेटते हुए उल्टा बुन लिया, अब तीन फंदे हम नार्मली उल्टा बुनेंगे, एक, दो, और तीन, तो पहला फंदा ए जिस्ती इच है, और इन इन्ही छे फंदो को हमें पूरी सलाई में दूराना है अब यहां से हमारा repeat pattern चालू होगा और इन्ही छे फंदो को हम दूराएंगे पहले हम तीन फंदो को सलाई में दो बार उन लपेटते हुए उल्टा बुनेंगे दो एक बार लपेटा एक बार और लपेटा और यह हो गया तीन अब तीन फंदे हम नार्मली उल्टा बुनेंगे एक दो तीन फंदा हम सलाई में दो बार उन लपेटते हुए उल्टा बुनेंगे और तीन फंदे हम नार्मली उल्टा बुनेंगे तो इन ही छे फंदो को दूराते हुए हम पूरी लाइन कम्प्लीट कर लेंगे अब लास्ट में चार फंदे बचेंगे तो हम तीन फंदो को सलाई में दो बार उन लपेटते हुए उल्टा बुनेंगे और लास्ट फंदा एज स्टीच है तो इसे हम नार्मली उल्टा बुनेगे तो इस तरह हमने पहली लाइन कम्प्लीट कर ली अब हम आ जाते हैं सामने की तरफ और ये हमारे डिजाइन का दूसरा लाइन है तो पहला फंदा हम सलिप कर लेंगे अब लपेते हुए तीन फंदो को खोलेंगे एक, दो, और तीन तीनों फंदो को खोल लेंगे इन्हें बाइस लाइ में कर लेंगे अब सामने की तरफ से यानि तीसरे फंदे की तरफ से हम सलिप डालेंगे और पहले की तरफ निकालेंगे ऐसे सामने की तरफ से हम तीनों फंदों में एक सासराई जालेंगे और एक स्तीधा फंदा बनाएंगे एक हुआ उनको अपनी ओर करेंगे ये दूसरा फंदा हो गया और फिर इनी तीनों में एक बार और तो ये 3 से हमने 3 फंदे बना लिए, 3 फंदों से देखें, 3 फंदे बन गए, अब इसे हम गिरा देंगे, अब 3 फंदे हमारे नारमली उल्टा बने गया थे, तो उन्हें हम सीधा बने दें, पहला फंदा एरिस्टे इचा और इनहीं 6 फंदों को हमें पूरी स्लाई में दूरा लपेटे हुए तीन फंदों को हम खोलेंगे, फिर तीनों को एक साथ लेते हुए, फ्रंट लूप से तीन से तीन फंदे बना लेंगे, यह दूसरा हुआ, और फिर इनी में एक बार और बुन लेंगे, तो यह तीन से तीन फंदे बन गए, अगले तीन फंदे सीधे, लपेटे हुए तीन फंदे खोलेंगे तीन फंदों से तीन फंदा हम सीधा बुनते हुए बनाएंगे एक उन अपनी ओर किया दो और फिर इसी में एक बर और सीधा बुन लिया तो हो गया तीन तीन से तीन फंदे बन गया और अगले तीन फंदे सीधे एक, दो, तीन, लपेटे हुए तीन फंदा हम खोलेंगे, तीनों को एक साथ लेंगे, बाइस लाई में कर लेंगे, फिर सामने की तरफ से, यानि तीसरे फंदे से हम पहले फंदे में ऐसे सलाई निकालेंगे, फिर तीन फंदा बनाएंगे, एक, उन अपनी और किया दो, और पिर इसी में एक पर और तीन, इनी छे फंदों को दूर आते हुए हम पूरी लाइन कंप्रेट कर लेंगे, अब लास्ट में तीन लपेटे हुए फंदे बचेंगे, एक, दो, तीन, तो इन्हें खुलेंगे, और तीन से तीन फंदा बना लेंगे, और लास्ट फंदा एजस्टेच है, तो इसे हम सेधा बनेगे, तो इस तरह हमारा दूसरा लाइन कंप्रेट होता है, अब हम वापस आजाते हैं, रॉंग साइड में, और ये हमारे रिजाइन का तीसरा लाइन है, तो पहले फंदे को हम स्लिप कर लेंगे, अब देखिए, इन दो, तीन, और अब अगले तीन फंदे, इन्हें हम स्लाई में दो बार उन लपेटते हुए, उल्टा बुनअ है, अब हमारे रिजाइन का तीसरी लाइन में हमने थोड़ा सा चेंज कर लिया जिन फंदों को हमने सलाई में दो बार उन लपेटते हुए उल्टा बुना था उसे हम नार्मली उल्टा बुन लेंगे एक, दो, तीन और जिसे हमने नार्मली उल्टा बुना था उन्हें हम सलाई में दो बार उन लपेटते हुए उल्टा बुने गए इनीचे फंदों को हमें पूरी सलाई में दोराना है यानि यहां से रिपीट पैटर्न तीन फंदा नार्मली उल्टा एक, दो, तीन और तीन फंदा सलाई में दो बार उन लपेटते हुए उल्टा तीन फंदा नार्मली उल्टा देखें जहां पे डिजाइन बना है उसे हम नार्मली उल्टा बुनेंगे और जहां डिजाइन नहीं बना है वहाँ पे हम सलाई में दू बार उन लपेटते हुए उल्टा बुनेंगे एक दो उल्टा बुन लिया एक दो दू बार लपेटते हुए उल्टा तीन फंदा नार्मली उल्टा और तीन फंदा स्लाई में दू बार उन लपेटते हुए उल्टा चार फंदे बचेंगे इन्हें हम उल्टा बुन लेंगे तीन फंदा डिजाइन बैलेंस करने के लिए और लास्ट फंदा एजस्टेश तो ये हमने तीसरा लाइन भी कम्प्लीट कर लिया अब हम आ जाते हैं सामने की तरफ तो पहला फंदा हम स्लिप कर लेंगे अब देखें ये तीन फंदे नर्मली उल्टा बुने गया थे तो इन्हें हम सीधा बुन लिया अब देखें ये तीन फंदे लपेटे हुए हैं तो पहले इन्हें हम खोलेंगे फिर तीनों को एक साथ लेंगे 22 लाइन में ले लेंगे और फिर तीसरे की तरफ से स्लाइड डालेंगे यानि फ्रंट लूप से और तीनों को एक साथ लेते हुए तीन फंदा बनाएंगे एक उन अपनी और किया दो और फिर इसी में एक बर और बुन लिया तो तीन पहला फंदा आया जिस्टीच है और इन ही छे फंदों को हमें पूरी स्लाइम में दूराना है अब यहां से हमारा रिपीट पैटर्न चाल हो जाएगा यानि तीन फंदा सीधा और फिर तीन लपेटे हुए फंदे को खोल कर और फिर इन तीनों को एक साथ लेकर तीन से तीन फंदे बनाना है तो इन ही छे फंदों को दूराते हुए हम पूरी लाइन कम्प्रेट कर लेंगे लास्ट में चार फंदे बचेंगे तो उन्हें हम सीधा बोलेंगे तो चार लाइन का और छे फंदों का यह रिपीटेट पैटर्न है तो देखिए फ्रेंट्स चार लाइन का और छे फंदों का यह रिपीटेट डिजाइन है सामने से यह ऐसा दिखाए दे रहा है और पीछे से ऐसा तो फ्रेंट्स डिजाइन आपके सामने है यदि आपको यह डिजाइन अच्छा लगा हो तो क्रिप्या लाइक करें अच्छा ना लगा हो तो दिसलाइक करें लेकिन कमेंट जरूर करें ताकि पता चले कि आपको मेरा डिजाइन कैसा लग रहा है थैंक्स फर वाचिंग